फ्रेंड, मैं हूं Tabish खान, आप देख रहे हैं हमारा channel skill India with Tabish. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक, जिसमें मैं आज आपको एक और फिर से आपको एक नई शॉप के बारे में बताऊंगा, जिससे आप कम से कम इन्वेस्टमेंट करके उस बिज़नेस को करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। फ्रेंड, ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आपको बिज़नेस का नाम बता देता हूँ, footwear shop business. आप अपनी खुद की एक footwear shop खोल सकते हैं और उससे जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। फ्रेंड, इसके रिगार्डिंग मैं आपको एक एक पॉइंट आज क्लियर करूँगा इस वीडियो के अंदर। आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सकें। फ्रेंड, इसी के साथ में हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, जैसे कि आप जानते हैं कि शू बिज़नेस या फिर footwear shop का बिज़नेस जो है वो बारह मास चलने वाला बिज़नेस है। ये बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है, यूनिक बिज़नेस है जो कभी बंद नहीं होता है। अगर आप बात करें त्योहारों की या फिर सीजनल कोई गर्मी और सर्दी की, तो उसमें ये बिज़नेस और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड, अगर आप इस टाइप का बिज़नेस करते हैं तो आपको मुनाफा ही मुनाफा है। चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले लोकेशन की। फ्रेंड, अगर आप इस टाइप की शॉप ओपन करने की सोच रहे हैं तो फिर इसके लिए आपकी जो लोकेशन होनी चाहिए वो ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ भाड़ वाला एरिया होनी चाहिए, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन रहती हो या फिर उस मार्केट के ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते जाते हों। तो इस जगह पे अगर आप अपनी शॉप ओपन करते हैं तो फिर आपकी शॉप चलने के चांस ज़्यादा रहते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की, टीम साइज़। फ्रेंड, इस टाइप की शॉप को ओपन करने के बाद आपको जो सेल्समैन की टीम होगी वो कम से कम आप दो टीम रख सकते हैं। दो लोगों की टीम से आपका काम आसानी से चल जाएगा। अगर आपका बिज़नेस और आगे बढ़ जाता है तो आप उस टीम साइज़ को अपना बढ़ा सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं कि इस तरीके के माल को आप कहाँ से ले सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरीके के माल के लिए सबसे बड़ा बाज़ार है कानपुर, उसके बाद आगरा और दिल्ली। इस तरीके के बाज़ार से आप आसानी से प्रोडक्ट को ले सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट। इसमें फ्रेंड बीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपए तक आप स्टार्टिंग में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं इनकम की। इसमें जो इनकम है वो बीस हज़ार रुपये से तीस हज़ार रुपये महीना आप आसानी से कमा सकते हैं फ्रेंड। उसके बाद में हम बात करते हैं मार्जिन की। तो इसमें जो मार्जिन है वो दस से तीस परसेंट तक होता है, जो आसानी से आपको मिल जाता है। उसके बाद में अगर आप बात करें तो मार्जिन में ही आप जो है ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड प्रोडक्ट रखते हैं तो आपको अलग-अलग तरीके का मार्जिन उसमें मिलता है। उसके बाद में हम बात करते हैं डिजिटल बोर्ड। अगर फ्रेंड आप डिजिटल बोर्ड लगाते हैं अपनी शॉप के बाहर तो आपको बहुत ज़्यादा उसका बेनिफिट होगा। आपकी मार्केटिंग करने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आपका बोर्ड ही ज़्यादा से ज़्यादा आपकी मार्केटिंग कर देगा। उसके बाद में आप जीएसटी ले सकते हैं, उससे आपका पक्का बिल मिलेगा।
और आपका जो बिलिंग होगी वो आसान हो जाएगी। उसके बाद में हम बात करते हैं अपना जीएसटी भी आप उसमें लगा सकते हैं। उसके बाद में हम बात करते हैं शॉप टाइम की या और शॉप इंटीरियर की। जो शॉप का टाइमिंग है वो एक फ़िक्स टाइम होना चाहिए फ्रेंड, उस टाइम पे ही आपको अपनी शॉप ओपन करनी है और क्लोज़ करनी है। इस चीज़ को आपको खासा ध्यान रखना। उसके बाद आप जैसे फ़ोटो में देख सकते हैं कि जो भी इंटीरियर है वो कितना अच्छा लाइटिंग है, तो आप भी अपनी शॉप की ऐसी इंटीरियर लाइटिंग करवाएं। जो भी गंडोले और रैक हैं उसमें लाइट की ज़्यादा से ज़्यादा व्यवस्था करें, उससे आपका प्रोडक्ट ज़्यादा चमकेगा और वो ज़्यादा बिकेगा। जैसे कि आपको पता है जो चीज़ ज़्यादा दिखती है वही ज़्यादा बिकती है। उसके बाद में हम बात करते हैं शॉप रेंट की। फ्रेंड जो शॉप रेंट है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मिनिमम मैक्सिमम आप जो है ना, जो भी आपका प्रॉफिट हो रहा है उसमें तीन परसेंट से ज़्यादा आपको शॉप रेंट नहीं देना है। अगर तीन परसेंट तक आपका शॉप रेंट है तो आसानी से आप में बिज़नेस में प्रॉफिट कर सकते हैं। फ्रेंड इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आपकी खुद की शॉप है तो फिर तो आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। फ्रेंड ये एक ऐसा बिज़नेस है, अगर आप इसको करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ही प्रॉफिट के चांस रहेंगे।